केंद्रीय मंत्री anurag thakur ने भी rahul gandhi पर निशाना साधा। anurag thakur ने कहा कि rahul gandhi ने विदेशी धरती पर देश का अपमान किया है, इसलिए वो देश से माफी मांगे, जबकि कांग्रेस बीजेपी को अडानी मुद्दे पर घेर रही है। पवन खेड़ा ने सवाल पूछा कि जे पी सी की मांग पर सरकार क्यों भाग रही है।
आज दुनिया ने भारत के नेतृत्व को माना है, लेकिन शायद कांग्रेस मानने के लिए तैयार नहीं। लेकिन कम से कम संसद का अपमान तो ना करें, सांसदों का समय बर्बाद ना करें और देश के बारे इस तरह के विचार रखना ये दुर्भाग्य है जी। ये पार्टी जो खुद साठ साल सत्ता में रही।
वाले को बोला था।
जे पी सी की मांग गौतम अदानी पर, हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर कांग्रेस जब भी करती है, ये ध्यान बटाने के लिए संसद भी नहीं चलने देते। ये इतिहास में पहली बार हो रहा है कि रूलिंग पार्टी संसद नहीं चलने दे रही। क्यों नहीं चलने दे रही? क्योंकि डर है।